जै महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग आसा करता हूँ भले चंगे होंगे और मज़े में होंगे दोस्तों हमारी भारतिय संस्कृति में भारतिय घरों में रसोई में कई एसी चीजे मौजूद हैं कई ऐसे मसाले कई ऐसी चीजें जो देवी देवताओं को अतिप्रसन्न करते हैं या उनका प्रतीक माने जाते हैं ऐसी वस्तुओं को सेवन करने से कई देवी देवता प्रसन्न होते हैं आपने देखा होगा स्वेम अपने जीवन में महसूस किया होगा या कई अपने आस्परोस के लोगों में आपने महसूश किया होगा कि कभी कबार कोई ऐसा काम होगा क्यों आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये काम बिलकुल भी बनेगा नहीं या इस काम में काफी अडबंगे आ रहे हैं और जब आप किसी दिन उस कारे को करने के लिए जाएंगे तो वो काम बड़े ही आसानी से हो जाएगा, बहुत ही सरल तरीके से हो जाएगा तो ऐसे समय में क्या होता है कि आपने कोई चीज ऐसी सेवन कर ली, खा ली या किसी चीज को छू लिया या देख लिया तो ऐसा करने मात्र से उस चीज से संबंदित देवी सक्ति पूरे दिन आपके साथ रहती है और ऐसा होने से उस दिन आपका कोई भी काम बिगाड नहीं सकता है आपका कोई व्यक्ति बाल बाका नहीं कर सकता है तो बड़े ही आसान तरीके से आपके काम निकल जाते है तो ऐसी ही एक चीज आज मैं आपको बताने वाला हूँ जो हर भारतिय घरों में रसोई में मिलेगी और यदि व्यक्ति उसका सेवन करता है तो उसके सेवन करने से स्वयम हनुमान जी प्रशन होते है और जिस व्यक्ति पर हनुमान जी प्रशन होते है उसके उपर मंगल और सनी की कृपा रहती है मंगल और सनी हमेशा सांथ रहते है अब ये जो तीन देव हैं यही देव सबसे ज़्यादा किसी का बिगाड़ सकते हैं या सबसे ज़्यादा भला कर सकते हैं यदि ये रूष्ट हो जाते हैं किसी कारण से तो व्यक्ति को उपर से नीचे जमीन दोस्त कर देते हैं और यदि ये किसी पर प्रशन है तो जमीन पर पड़ा इंसान भी महलों में राज करता है तो दोस्तों यदि आप हमारी चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूँ कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचेंतम गृंतों में छुपे हुए कई ऐसे गूट रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रिदान करते हैं तो आप भी इसी तरह की जानकारी में रूची रखते हैं तो अभी हमारी चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए इससे हमारे द्वारा बताएगे उपाए आप तक आसानी से और तेजी से पहुचेंगे तो चले दोस्तों बताता हूँ वो उपाए के जिसको करने से हनुमान जी आप पर प्रसन रहेंगे मंगल और सनी सांत रहेंगे अपनी कृपा वर्साएंगे इससे आपके सारे ही काम बहुत ही सुव्योस्टित तरीके से और सरलता से हो जाएंगे तो आपको करना क्या है मंगलवार के दिन सवेरे जब आप स्नानादी नित्यकर्म कर लें पूजा पाठ यदि करते हैं तो वो कर लें ध्याल प्राणायम आसन करते हैं तो वो जब आपका संपूर्ण सब समाप्त हो जाता है इसके बाद आप क्या करें कि जो देशी गुड आता है देशी गुड की आप छोटी सी कंकरिया धेला ले ले यदि पसंद है तो धेला ले ले पसंद नहीं है तो थोड़ी सी कंकरी ले ले और इसको मुँ में रखें दातों से चबाए नहीं और इसका रस आप धीरे धीरे औम नमो हनुमते ऐसा बोलते जाएं। जब तक ये गुड़ आपके मुझे है। तब तक आप औम नमो हनुमते आँख बंद करके या चलते फिरते जैसे आपको ठीक लगे। लेकिन आपका ध्यान होना चाहिए उसमें। ये बोलते रहें ओम नमो हनुमते ऐसा बोलते रहें जब तक वो गुड़ का ढेला आपके मुपा है इसके बात क्या करें कि जब आप तैयार हो जाएं और जब घर से बाहर निकलने लग जाएं तो वैसा ही थोड़ा सा देशी गुड़ का ढेला एक लाल कपड़े में लपेट करके अपने सीधे वाले पोकेट में जब में डाल ले उल्टे वाले पोकेट में नहीं डालना है सीधे जब में आप डाल ले और निकल जाएं जहां कहीं भी आपको मंदिर दिखता है और जी हनुमान जी का मंदिर दिख जाता है तो अति उत्तम है सबसे पहले आपको प्रैत्म करना है कि हनुमान जी का मंदिर ही आपको तलासना है या आपके रास्ते में आता है तो इस तरह का रास्ता पसंद कीजिए कि वहां से होकर जाईए और वहां पर बेठे किसी व्यक्ति को आप वो गुड निकाल करके दे दीजिए और कपड़े को जेब में रख लीजिए पूरा दिन आपके साथ में ये देवी सक्तियां चलेंगी कोई भी व्यक्ति या कितने भी व्यक्ति आपका कुछ भी नहीं बिगार सकते हैं किसी में ताकत नहीं है दम नहीं है किसी की कि आपका बाल बागा कर सके या आपका काम जरासा भी बिगार सके जो भी काम आप सोचेंगे वो आपके बनेंगे पैसे टके से ले करके जो कुछ भी आप सोचेंगे आपके काम पूर्ण होंगे कम सकम पाँच मंगलवार इस उपाय को करें लाल कपड़ा आपको यही रखना है इसके बाद भी आप इस कपड़े को यूज में ले सकते हैं पूजा में या कहीं पर आप इसको जल प्रवाहित कर दो हर दफ़े इस कपड़े को धो लें इसमें गुड जेब में रखें अनुमान मंदिर के बाहर किसी वखने को आप ये गुड दे दें आपके आगे आगे आपका काम बनाएगे आपके विरोधी जो आपके बारे में कुछ भी सोच रहे हैं आपके जाने से पहले आपके आने के बाद उस दिन कुछ भी आपका विगाड नहीं पाएंगे तो कोई भी आपका मंगलवार के दिन ऐसा काम है जो बरसों से अटका पड़ा है पैसे की लेंदेन है कोई भी चीज है निस्चिंत हो करके इस उपाय को करके चले जाएए और बहुत ही आसानी से आपके सारे काम हो जाएंगे बिलकुल भी चिंता मत कीजिएगा ठीक है तो चलिए दोस्तों अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजे विदा और आप लोग देखते रहें दिव प्रिकास और अपने जिवन में लाभनवित होते रहें धन्यवाद